आदनिय दिग जी, हमारी सरकार कुछ बातों के लिए प्रतिबद्ध है, समाज के वन्चित वर्को वरियता उस संकल्प को लेकर के हम जी रहें, उस संकल्प को लेकर के चल्द हैं। दसकों तक, दलीत, पिछडे, आदिवासी, जिस हालत मुन को छोड़ दिया गया था, वो सुधार नहीं आया, जो समिधान निर्माताओं ने सोचा था, जो समिधान निर्माताओं निर्विश्च किया था, 2014 के बाद, गरीब कल्यान योजनाओं का सरवादी कलब, मेरे इनी परिवारों को मिला है। दलीत, पिछडों, आदिवासी की बस्तियों में, पहली बार, मानियते की पहली बार, बिजली पहुँची है। बीलों तक पानी के लिए जाना पड़ता था, पहली बार, नल से जल पहुँच रहा है। इन परिवारों में पहुँच रहा है, मानियत दिग जी, अनेक परिवार, कोटी-कोटी परिवार, पहली बार, पक्के घर में, आज जा पाये हैं, वहां रह पाये हैं। आदरी अद्दक जी, जो बस्तियां आपने छोड़ दी थी, आपके लिए चुनाव के समय जिसकी याद आती थी, आज सडक हो, बिजली हो, पानी हो, इतना ही नहीं, फोर जी कनेक्टिवीटी भी वहां पहुँच रहे हैं। आदरी अद्दक जीस, पुरा देश गवरव कर रहा हैं। आज, आज एक आदिवासी, राजपती के रूप में जब देखते हैं, पुरा देश गवरव गान कर रहा है। आज देश में आदी जाती समू के नर्नारी, जिनोंने मात्र भूमी के लिए जीवन तरपन कर दिये। आज आदी के जंका नेतुत्व किया, उनका पुर्णे समा आज हो रहा है। और हमारे आदिवासी के गवरव दूप मना जा रहा है। और हमें गवरव है, कैसी महान हमारे आदिवासी परंपरा के परतिंदी के रूपे, एक महला देश का नेतृत्व कर रही है। नाज्टती के रूप में काम करें, हमने उनका हक दिया है, आदर्णिय जी जी, आदर्णिय जी, हम पहली बार देख रहे हैं, एक बाद ये भी सही है, हम सब का समान रूप है, सिर्फ मेरा ही असा है ता नहीं, आपका भी है, हम सब जानते हैं, कि जब माश रसकत होती है, तो पूरा परिवार सरसकत होता है, जब माश रसकत होती है, तो परिवार सरसकत होता है, तो समाज सरसकत होता है, और तब ही जाकर के देश सरसकत होता है, और मुझे संतोश है कि माताएं पहनो बेटियों को सबसे ज़्यादा सेवा करने का सोभाग्य हमारी सरकार को मिला है हर छोटी मुसिबत को दूर करने का प्रामानिक पुर्वक प्रयास किया है बड़ी सम्वेजन सिल्टा के साथ उस पर हमने ध्यान केंद्रित किया है आधनियद्ध जी कभी-कभी मजाक उड़ाया जा रहा है ऐसा कैसा पुदानमत्री है लोल कीड़ी पर से टॉइलेट की बाते करता है बड़ी मजाक उड़ाया गई आधनियद्ध जी ये टॉइलेट ये इजजदगार इन मेरे माताओ बेहनों की चमता उनकी सुविदा उनका सुरक्षा का सम्मान करने वानी बाता है इतना ही नहीं मानियद्ध जी जब मैं सेनेटरी प्रेट की बात करता हूँ तो लोगों को लगता है अरे पधान मंत्री ऐसे भी जब मैं क्यों जाते है मानियद्ध जी सेनेटरी प्रेट के अभाव में गरीब बेहन बेटियों के अपमान सहती थी बिमारियों का शिकार हो जाती थी माता और बहनों को दूवे में दिनके कई गंटे बिताने पड़ते थे उनका जीवन धूमे फ़सा रहता था उसे मुक्त दिलाने का काम उन गरीब माता और बहनों को करने का सौपाई थे हमें भी रहा थे जिन्दगी खप जाती थी आदा समय पानी के लिए आदा समय क्यरोसिन की लाइन के इंदर खपे रहते थे आज उसे मुक्त देने का संतोश उन माता और बहनों को मुक्त देने का संतोश मानियत देगी जो पहले चलता था अगर बैसा ही हम चलने देते शायद कोई हमें सवाल भी नहीं पूछता कि मुदी जी ये क्यों नहीं किया क्योंकि देश को आपने ऐसी सिटी में ला दिया था कि इससे बाहर निकल ही नहीं सकता था वैसी इंदिराशा में देश को जौक कर रखा हुआ था हमने उजवन आई होजना से जुए से मुक्ति दलाई जल जीवन से पानी दिया बेहनों के ससकतिकन के लिए काम किया नव करोड बेहनों को सेल्फ हेल्प ग्रूप स्वायम सहायता समू से जोड़ना माइनिंग से ले करके डिफेंस तक आज माता और बेहनों को बेटियों को अवसर खोल दिये हैं ये खोलने का काम हमारी सरकार रिखिया है आदियन अग्देजी इस बात को हम वियाद करें वोट बैंक की राजनिती ने देश के सामर्थों को कभी कभी बहुत बड़ा गहरा धक्का पहुचाया और उसी का प्रणाब है कि देश में जो होना चाहिए जो समय पर होना चाहिए था उस पर काफी देर हो गई आप देखिए मद्दिंबर लंबे समय तक मद्दिंबर को पुरी तरह नकार दिया गया उसकी तरह में देखा तक नहीं गया एक प्रकार जे वो मान के चला कि हमारा कोई नहीं अपने बल्बुते पर जो हो सकता है करते चलो वो अपनी पूरी शक्ती बेचारा खपा देता था लेकिन हमारी सरकार एंडिये सरकार ने मद्दिंबर की इमानदारी को पहचाना है उन्हें सरक्ष्य पुरदान की है और आज हमारा परिश्रमी मद्दिंबर्ग देश को नई उचाई पर ले जा रहा है सरकार के विबिन्य योजनाओं से मद्दिंबर को कितना लाब हुआ है माने दिख जी मैं उदान देता हूँ 2014 से पहले GB डेटा क्योंकि आज यूग बदल चुका है ऑनलाइन दुनिया चल रही है हर एक के हाथ में मुबाईल पड़ा हुआ है कुछ लोगों के जेब फटे हुए हो तो भी मुबाईल तो होता ही है अधरनिय देख जी 2014 के पहले GB डेटा की किमत 250 रुपिया थे आज आज सिरब 10 रुपिया आज सिरब 10 रुपिया आधरनिय देख जी एवरेज हमारे देश में एक नागरिक एवरेज 20 GB का उप्योग करता है अगर उस हिसाब को मैं लगाऊ तो एवरेज एक व्यक्ति का 5,000 रुपिया बचता है आधरनिय देख जी जन अवस्वदी श्टोर आज पूरे देश में आकरसं का कारण बने क्योंकि मद्यम्भर का परिवार उसको अगर परिवार में सीनियर सेटीजन है डाइबिटीज जैसी बिमारी है तो हजार, दोजार, गाईजार, तिनिजार की दवाई हर महिना लेनी पड़ती है जन अवस्वदी केंद्र में जो दवाई बाजार में 100 रुपय में मिलती है जन अवस्वदी में 10 रुपय, 20 रुपय मिलती है आज बीस हजार करोड रुपिया मद्यमबर का जनव सदी के कारण बचा है मानिय देखी हर मद्यमबर की परिवार की एक सपना रहता खुद का गर बने और अर्बन इलाखे में होम लोन के लिए बड़ी विवस्ता करने का काम हमने किया और रेरा का कानून मनाने के कारण जो कभी इस प्रकार के तत्वा मद्यमबर की महनत की कमाई को सानों तक डूबो कर रख देते थे उसमें से मुक्ति दिला करके उसको एक नया विस्वाद देने का काम हमने किया और उसके कारण खुद का घर मनाने के उसकी सहुलियत बढ़ गई है आदरिनियत दक जी हर मद्दमबर की परिवार को अपने बच्चों के भविश्व के लिए उसके उत्षे सिख्षां के लिए उसके मन में रहता है मनसुबा रहता है वो चाहता है आज जितनी मात्रा में Medical Colleges हो, Engineering College हो, Professional College की संख्या बढ़ाई गई है, सीटे बढ़ाई गई है, उसने मद्दमवर के कि अब समय नहीं गवा सकते हैं, और इसलिए हमने Infrastructure की तरफ बहुत बड़ा ध्यान दिया है, और ये भी माने स्विकार रगा, भारत की एक जमाने में पहचान थी, गुलामी के कालखन के पहले, गुलामी के कालखन के पहले ये देश, Architecture के लिए, Infrastructure के लिए, दुनिया में उस की ताकत थी पहचान थी, गुलामी के कालखन में सारा नस्टो गया, देश आजाज होने के बाद, वो दिन दुबारा में आये गा थी, आचा थी, लेकिन वो भी समय बीद गया, जो होना चाहिए था, जिस गति से होना चाहिए, जिस केल से होना चाहिए था, वो हम नहीं कर आज, आज उतमें बहुत बड़ा बडलाव इस दसक में देखा जा रहा है